अगर आप Paytm यूज़ करते हैं तो हमारी ये खबर आपके लिए है क्योंकि RBI ने Paytm Payments Bank की कुछ सेवाओं पर रोक लगाई है जिसका सीधा आसर आपके Payments पर पड़ सकता है हलाकि रोक के बावजूद कस्टमर को ट्रांसफर और विड्रॉल की अनुमती होगी आपको बताते हैं कि RBI ने Paytm के खिलाफ क्या कारवाई की है RBI के इस कदम से यूजर्स पर इसका क्या आसर पड़ेगा Paytm में आने वाले दिनों में क्या चलेगा और क्या नहीं चलेगा नमस्ते मैं हूं सुनैना सिंग आप देख रहें News Nation RBI ने Paytm कंपनी की Financial Service को लेकर निर्देश दिये है RBI के और से मिले इन निर्देशों का पालन करने के लिए Paytm तुरंत कदम भी उठा रही है जिससे Paytm का इस्तमाल कर रहे उसके ग्रहकों को कोई समस्या ना हो सबसे पहले आपको बताते हैं कि Paytm पर जो बैन लगा है वो Paytm Payments Bank की Services पर लगा है ना कि Paytm App पर इसका मतलब है कि Paytm App के Users पहले की तरह App की Services इस्तमाल कर सकेंगे Paytm Company का कहना है कि हम RBI के निर्देशों का पालन करने के लिए ततकाल कदम उठा रहे है इससे यूजर्स के बचत खातो, वॉयलेट, फॉस्टेक और NCMC खातों में जमाराशी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा मैं कस्टमर यहाँ पर उपलब्द अपने बैलन्स का इस्तमाल कर सकते हैं Paytm Payment Company कई बैंकों के साथ काम कर रही है लेकिन अब आगे चलकर कमपनी PPBL के साथ काम नहीं करेगी कमपनी की बाकी financial services जैसे loan वित्रण, बीमा वित्रण और equity, broking किसी भी तरह से सहयोगी बैंक से संबंधित नहीं है और इस दिशा से अप्रभावित रहने के उमीद है Paytm QR, Paytm Soundbox, Paytm Card Machine जैसी हमारी offline व्यपारी भुकता network पेशकशें हमेशा की तरह जारी रहेंगी बात करें कि आने वाले दिनों में Paytm पर क्या नहीं चलेगा तो अगर आपने अपना Paytm Payment Bank account को UPI से link करा रखा है तो RBI की action से आपको परिशानी हो सकती है अगर आपका UPI address, SBI या ICICI bank जैसे किसी दूसरे bank account के साथ link है तो RBI के action से आप पर कोई असर नहीं होगा जो दुकानदार अपने Paytm Payments Bank account में पैसे receive करते हैं वो payment service नहीं कर पाएंगे Paytm Fast Tag users को नया tag खरीतना होगा और अभी जिस Fast Tag का इस्तमाल कर रहे हैं उसे deactivate करना होगा Paytm के जरिये loan लेने वालों को लगातार repayment करते रहना होगा Paytm के मताबिक इस महिने की 29 फरवरी तक OCL और Paytm Payment Services Limited के नोडल खाते को खतम कर देगी इस संबंद में जारी निदेश में PPSL के साथ नोडल को दूसरे बैंकों में ट्रांसफर कर देंगी RBI के इस कदम से Paytm के सलाना revenue के परसंटेज में करीब 300 से 500 करोर रुपे की गिरावट देखने को मिल सकती है आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहें News Nation के साथ नमस्ते